इस वीडियो में हम पढ़ने क्लास 9 के जोग्राफी के चैप्टर 2 को जिसका नाम है फिजिकल फीचर्स आफ इंडिया और यह है वीडियो नमबर 4 इसे के पहले तीन वीडियो किये हैं मैंने इस चैप्टर के उपर तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो निचे ड देख सकते हैं तो देखिए अगर आपने पिछले वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि पिछले वीडियो में हमने यहां पर इंड किया था यानि जो हमारा Northern Plains था उसको हमने पढ़ा था और इस वीडियो में हम पढ़ने वाल है Peninsular Plateau के बारे में तो देखिए जो Penins तरीके से कह सकते हैं कि जिस तरीके से टेबल होता है कि बिलकुल टेबल आप माल लीजिए अपने रूम में रखते हैं तो क्या होता है रूम का सर्फिस काफी लो होता है और टेबल जो होता है वो काफी हाई होता है तो बिलकुल इसी तरीके का structure हमारा Plateau का भी होता है जो हम बहुत ही अचानक एकदम rise हो गया, बहुत ही उचा उसका surface है और उसका rise बिल्कुल flat है, तो इसी को हम table land कहते हैं, तो बिल्कुल ऐसा ही structure हमारे penisural plateau का भी है, तो इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो आखिर इसका formation कैसे हुआ, तो इसका formation हुआ था गुंडवाना land से जब तूट कर ये पूरा हिस्सा जब drift हुआ, तो इस वैसे तो जो गुंडवाला land का हिस्सा था, वो जब तूटा तो उसी से इसका formation हुआ, और ये oldest जो landmass है, उसका एक हिस्सा है, और ये जो plateau है, इसके बहुत ही broad, इसमें बहुत ही आपको broad और shallow valleys मिल जाते हैं, rounded hills मिल जा जिनका नाम है central highland और deckan plateau, तो इन दोनों के बारे में हम अलग अलग पढ़ेंगे, तो देखें, जो हिस्सा है peninsular plateau का, जो की नर्मदा river के north में है, उसे हम, जिसमें की आपका मालवा plateau आ जाता है, उसको हम central highland कहते हैं, और ये जो reason है, इसके आपके south में आपको windya range मिल जात और इसका जो further westward extension है, वो आपको sandy और rocky desert जो है राजस्थन का पुरेगिस्तान वहाँ पर जाकर मिलता है, और इसमें जो नदिया बहती हैं इस region में वो है, चंबल, सेंद, बेतवा और केन, और इसका जो एक तरीके से slope है, इन नदी का जो बहाव है, वो south west से north west की तरफ है, और इसी से हमें पता चलता है कि इस पूरे region का slope कैसा है, तो इस पूरे region का slope south west से north east की तरफ है, sorry, north west मैंने कहा दिया, तो इस चीज़ को हम थोड़ा से image के जरीए देख लेते हैं ताकि आपको ये चीज़ अच्छी तरीके से समझ में आए, तो यहाँ पर आप देख सकते है कि यहाँ पर आपका नर्मदा रिवर है, तो यहाँ पर आपका ये नर्मदा रिवर है, तो इसके उपर ये जो पूरा इलाका है, ये आपका हो जाता है Central Highland और इस नर्मदा रिवर के नीचे जो ये जो पूरा इलाका है, ये आपका हो जाता है Deacon Plateau, तो इसी को जो हमारा प तो यहांपर अगर आप ध्यान देंगे, तो आप पाएंगे कि ये जो Central Highland है। और यहां पर देख सकते हैं। इस Central Highland से आपको चम्बल नदी निकलती है। केन नदी निकलती है यहाँ पर बेतवा नदी निकलती और भी बहुत सारी नदिया निकलती है तो इसी चीज़ की यहाँ पर बात की गई थी हमारे textbook में और इसी को अगर हम बात आगे करें तो जो Central Highland है वो West में काफी wide है और east में काफी यह narrow हो जाती है तो यहां जैसा कि image में आप देख सकते हैं image में कि देखे इस region में यानि west region जो है वहाँ पर यह जो पूरा central highland है यानि यहाँ पर जो central highland है वो काफी चोड़ा है इतना चोड़ा है लेकिन जब east में हम जाते हैं तो central highland वो आपको काफी पतला हो जाता है इस region में देख सकते हैं काफी पतला हो जाता है तो देखें इस region का जो eastward extension है इस प्लेटू का उससे हम बुंदेल खंड और बागेल खंड के नाम से जाते हैं जो इसका लोकल नाम यही है और जो छोटा नागपूर प्लेटू है वो इसका और भी further eastward extension है यानि इसी जो हमारा मालवा प्लेटू है या फिर जो central highland है उसका eastward extension है हमारा चोटा नागपूर प्लेटू और इसमें से आपको दामोदर रिवर निकलती है तो यहाँ पर उसको भी हम image के जरीए देख लेते हैं तो देखे यह जो आपका reason है जहाँ पर मैंने black से इसको mark या फिर से में दिखा देता हूँ तो यह जो पूरा reason है यह जो पूरा reason है यह चोटा नागपूर प्लेटू है और यह भी आपके Central Highland का हिस्सा है और Central Highland का हिस्सा जो है वो आपको North East region में भी देखने को मिल जाता यानि इस region में यह जो आपका यहाँ पर black color यहाँ पर मैंने दिखा है यह region जो है आपका यह भी आपके Central Highland का हिस्सा है लेकिन वो इससे अलग है तो हमने Central Highland के बारे में तो पढ़ लिया अब हम पढ़ते हैं डेकन प्लेटू के बारे में देखे जो डेकन प्लेटू है वो एक तरीके का triangular landmass है जो की नर्मदा रिवर के south में इस्तित है तो अभी हमने map में देखा कि डेकन प्लेटू कहां इस्तित है और उसका size आप देखेंगे structure आप देखेंगे तो वो आपको triangular देखने को मिलेगा और इसके north में north border पर आपको सत्पूरा range इस्तित है और वहीं इसके आपको जो eastern region है वहाँ पर आपको महादेव पहाडिया या फिर कैमूर hills या फिर मैकल hills आपको देखने को मिल जाएंगे और इसको आ इस चीज़ को मैं थोड़ा सा explain करने की कोसिस करता हूं तो देखें मान लीजें यह आपका central sorry डेकन प्लेटू है तो इसका जो east region है sorry west region है और इसका east region में डेकन प्लेटू का height जादा है और इसके east region में height कम है तो इस तरीके का structure है आपके peninsular प्लेटू का जो west region है वहाँ पर तो देखें जो इस प्लेटू का एक extension आपको north east region में भी देखने को मिल जाएगा जिसे की locally में घालिया या फिर कार्भी अंगलोंग प्लेटू कहा जाता है या फिर north काचर hills कहा जाता है और इसको एक तरीके से fault या फिर भ्रंश के जरीए यह तूट कर अलग हो गया चोटा चोटा नागपुर प्लेटू से और इसमें तीन आपको prominent hills देखने को मिल जाते हैं जो की है गारो खासी और जैंतिया तो इस चीज़ को मैं आपको map के जरीए दिखाने की कोशिश करता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं तो यह जो raid आपको यहां पर mark देखने को मिल रह प्लेटे हैं और आगे कुछ चीज़े पढ़ते हैं तो देखे जो western gharts हैं और जो eastern gharts हैं वो एक तरीके से western और eastern edges पर इसीर्थ हैं डेकन प्लेटू के और जो western ghart है वो एक तरीके से western coast के parallel में है और वो एक तरीके से continuously उसके साथ parallel में उपर से नीचे तक है और यहां पर चाहते हैं western gharts को पार करना चाहते हैं तो आप इनको सिर्फ passes के जरी यही पार कर सकते हैं और map में आप चाहें तो कुछ important reasons जैसे थाल भोर या फिर पाल घाट को एक तरीके से indicate कर सकते हैं या फिर देख सकते हैं तो देखे western ghart की बात करें तो western ghart जो है वो higher है eastern ghart से तो दे eastern ghart के मुकाबले और जो western ghart है उनका average elevation है वो 900 से 1600 मेटर है वहीं जो आपका eastern ghart है उसका average elevation है 600 मेटर जो eastern ghart है वो महनदी वैली से सुरू होती है और ये निल गिरिस तक जाती है south में और eastern ghart की बात करें तो eastern ghart काफी discontinuous है और irregular है उसका reason यह है कि बहुत सारे rivers ने इसको कई स सारे जगों से काट दिया है कई जगों से तोड़ दिया है Bay of Bengal में और जो western ghart है वो एक तरीके से aurographic rain को cause करते है उसका reason यह है कि जो wind होता है जो की moist air को अपने साथ लाता है वो western slope से टकरा कर इस region में काफी बारिश कराता है काफी बरसा कराता है और जो western gharts है उनको बहुत सा साथ की तरफ तो इस चीज को भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं मैप से तो देखे यहां पर आप देख सकते हैं कि जो western ghart है यह reason हो गया यह reason western ghart यहां पर तो इसमें आप देखेंगे कि जो north है इस से south की तरफ आप जाएंगे तो इसका height increase करते जाएगा जैसे यह नौर्थ रीजन है और यह south रीजन है तो ऐसे ऐसे जैसे ही आप बढ़ते जाएंगे तो इसका जो height है वो बढ़ते जाएगा इस तरीके से इस तरीके से height बढ़ते जाएगा और जो highest peak है इस region में वो है अनाई मुडी डोड़ा बेटा और इनकी height है 2695 meters 2637 meters इसके बाद महेंद्रगीरी यह highest peak है eastern ghart में और इसके अलावा आपको शेवरोय हील्स या फिर जावेदी हील्स यह एक तरीके से eastern ghart के south इस region में इस्थित है इसके अलावा आप दूसरे जो famous hill station है जैसे कि OT हो गया है कोडाई कनल इन सभी को भी locate कर सकते हैं मैप में आप चाहे तो देख सकते हैं और देखिए एक जो सबसे अलग feature है पेनिसुरल प्रेटू का वो यह है कि यहाँ पर आपको black soil देखने को मिलता है जिसे कि हम एक तरीक इसे create हुआ था volcanic origin के वज़ा से और उसकी वज़ा से हम देखते हैं volcanic origin के वज़ा से हम जानते हैं कि igneous rock यहाँ पर काफी ज्यादा है तो actually जो यह जो rock है यह कई सालों तक एक तरीके से टूट कर या फिर हम कह सकते हैं काफी समय से process होकर यह एक तरीके से black soil का इन्होंने नि जावली hills है वो western और northwestern margin पर स्थित है peninsular plateau के और यह जो एक तरीके से reason है और यह जो hills है यह काफी erode हो चुके हैं और काफी एक तरीके से broken हो चुके हैं कई जगों पर इतने सालों तक process होनी के वज़ा से wind के वज़ा से और भी दूसरी चीजों के वज़ा से और यह जो है य जेली तक southwest to northeast direction में तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं इंडेन desert के बारे में तो देखें जो इंडेन desert है वो अरावली hill के western region में लाई करता है और यह एक तरीके का undulating sandy plane है और यहाँ पर आपको sand dunes देखने को मिल जाते हैं और इस region में बहुत ही कम cover जो है वो भी काफी low है और यहाँ पर जो streams है वो appear होती है rainy season में लेकिन यह तुरंत ही गायब हो जाते हैं तुरंत ही disappear हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर इनको इतना पानी नहीं मिलता कि यह सी तक पहुंच सके या फिर आपको समुद्र तक पहुंच सके और इस region में लूनी जो है वो सबसे बड़ी नदी है एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एक मात्र बड़ी नदी है जो कि इस region में बैहती है और यहाँ पर आपको बरकान आपको देखने को मिल जाएगा और यह तरीका Christian dunes होते हैं sand dunes जो कि एक तरीके बहुत बड़ी हिस्से को cover करते हैं longitudinal dunes और यह आपको इंडिया पाकिस्तान के border पर आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे आप जब जैसल मेर जाएंगे तो वहाँ पर आपको बरकान काफी बड़ी संख्या में आपको देखने को मिल जाएंगे इसके बाद अब हम पढ़ते है coastal plains को तो देखे जो पेनिसुरर प्लेटू ह इसके corner में यानि इसके बिल्कुल बर्गल में आपको narrow coastal ships देखने को मिल जाते हैं जो कि Arabian Sea के एक तरीके से परलली चलते हैं वेस्ट में और बेफ बेंगाल के परलली चलते हैं इस्ट में तो देखे जो western coast है जो कि एक तरीके से western घाट और Arabian Sea के बीच में है वो एक तरीके इसे गोवा तक है central हिसा जो है उसे कंणड plane कहते हैं और जो southern हिसा है उसे हम मालाबार coast कहते हैं और इसके साथ ही जो plains है आपके Bay of Bengal region में मौझूद वो काफी wide हैं काफी चोड़े हैं और उनका जो level है वो काफी समतल है और जो northern part जो है इसका उसको कहा जाता है northern सिरकार और व पूरे reason में इस coast पर बहुत ही बड़े-बड़े delta create कर दिये हैं और लेक चिलका जो है वो एक तरीके का बहुत ही important feature है eastern coast में बहुत ही important है और यहां पर एक चीज़ आपको जान लेनी चाहिए कि जो चिलका लेक है वो इंडिया में largest salt water lake है और यह Odisha में स्थित है जो की एक त पढ़ते है और पढ़ते हैं islands के दारे में तो दिखिए यहां पर हमने इंडिया के बहुत बड़े reason को हमें jadi कवर कर लिया हमालय के पास दो तरीके दो groups में island है, दो groups कहने का मतलब है कि जितने भी islands से उनको हम mainly दो हिस्सों में बाटते हैं, पहला तो आपका लक्शदीप हो गया और दूसरा आपका अंडमान और निकोबार हो गया तो आप चाहें तो लक्षदीप जो आइलेंड है उसको लोकेट कर सकते हैं मैप पर जो की मालाबार कोश्ट है केरला का उसके उससे काफी नजदीक है यह जो ग्रूप है आइलेंड का यहां पर आपको बहुत ही स्मॉल कोरल आइलेंड देखने को मिल जाते हैं और शुरुवात में इन्हें पहले इन्हें लक्षदीप मिनिकोई एंड एमिनिडीप कहा जाता था 1973 में इनको रिनेम किया गया था इंडियन गवर्मेंट द्वारा है और इसको फिर नाम दिया गया था लक्षदीप तो देखें यह जो पूरा रीजन है यानि लक्षदीप जो है यह कवर करता है 32 स्क्वार किलोमेटर और कावरती जो है वो एक तरीके का वहाँ पर एक बर्ट सेंचुरी भी है तो यहाँ पर देखें कोरल्स के बारे में बतायाएंगी आप चाहें तो पढ़ लें एक्जाम में आपसे पूछा जा सकता है definition explanation आपको दिया गया है और एक तरीके से इसके साथ है अगर आप देखें Bay of Bengal में तो आपको एक लंबा chain देखने को मिलेगा islands का और यह जो पूरा reason है यह जो island का group है इसे हम कहते हैं अंडमान और निकोबार islands और इनकी जो size है यह काफी बड़ी है इनकी size बड़ी है और इस ग्रूप में बहुत ही ज़्यादा संख्या में आपको islands मिलते हैं और यह काफी एक तरीके से अलग थलाक है और यह जो पूर island group को दो हिस्सों में हम रख सकते हैं पहला तो अंडमान हो गया जो कि north में है और निकोबार जो कि south में है और ऐसा माना जाता है कि यह जो islands हैं यह submarine mountains के एक हिस्से हैं तो submarine mountains क्या होते हैं यह भी आप चाहे तो google कर लें लेकिन यह उतना important नहीं है इसको हम छोड़ देते हैं तो देखें यह जो island groups हैं यहाँ पर आपको बहुती एक तरीके से strategic importance है इन्हे islands का इंडिया के लिए क्योंकि यह एक ऐसी position पर है जो की काफी important है इंडिया के लिए Indian ocean में और इस region में भी यानि कि इस island group में भी आपको बहुती ज़्यादा diversity of flora and fauna देखने को मिल जाता है और यह जो island है यह equator के काफी करीब है इसलिए यहाँ पर आपको equatorial climate देखने को मिल जाता है और यहाँ पर forest कबर जो है वो काफी ठीक है और यहाँ पर simply आपसे कहा गया है कि देखें यहाँ पर एक तरीके से summary है इस chapter का a detailed account on different physiographic units highlight the unique features of each region तो देखें यहाँ पर हमने पढ़ा बह unique features बताते हैं अलग-अलग इलागों के और it would however be clear that each region compliments the other and make the country richer in its natural resources तो देखें जो भी हिस्सा है इंडिया का वो एक तरीके से इंडिया को अमीर बनाता है अपने natural resources से जैसे कि mountains की बात करें तो वो water और forest wealth का का काफी important source है Northern Plains जो है वो ग्रैनरीज है इंडिया का वो एक तर प्रवात में जितने भी civilization बने वो एक तरीके से उनका base किया था उनका base था Northern Plains और इसके साथ ही जो प्लेटू है वहाँ पर आपको minerals मिल जाते हैं और वो एक तरीके से crucial role अदा करते हैं इंडिया कंटी के इंडिया आइशन में और इसके साथ ही जो coastal region है island group से ये एक तरीके स help करते हैं fishing और port activities में तो इस विए से जो diverse physical features है वो उनका काफी future possibility है और development का काफी chance है वहाँ पर तो इसलिए यह एक तरीके से इंडिया के लिए काफी ज्यादा hope है future में तो देखें यहीं पर हमारा यह chapter खत्म होता है तो मिलते हैं आप से हम नेक्स वीडियो में किसी और chapter के साथ तब तक के लिए good bye